अंत में आखिरी पहेली का दिन आ गया। अकबर बेचैन थे और साथ ही साथ बीरबल की बुद्धि से प्रभावित भी थे। इस बार उन्होंने बीरबल को एक गोल कागज़ देकर उनकी बुद्धिमत्ता की परीक्षा लेने का निश्चय किया। जब बीरबल महाराज के अंतिम प्रश्न के उत्तर देने के लिए आए तो उन्होंने बीरबल को वह गोल कागज़ देते हुए कहा कि उन्हें आज सिर्फ़ इस गोल कागज़ का ही उपयोग करके उनके सभी प्रश्नों का उत्तर देना है। बीरबल फ़ौरन तैयार हो गए। आइए जानते हैं कि आखिरी पहेली क्या है। पहेली चार, कागज़ को मोड़कर वृत्त बनाना। अकबर ने बीरबल से पूछा कि आप इस कागज़ से किसी वृत्त का व्यास कैसे बनाएँगे? बीरबल ने कागज़ को इस तरह मोड़ना शुरू किया और समझाया कि व्यास वृत्त के केंद्र से होकर जाने वाली रेखा की लंबाई है, जो वृत्त के किनारे पर दो बिंदुओं को छूती है। यहाँ रेखा ए बी एक वृत्त का व्यास है। तो फिर वृत्त के केंद्र के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? अकबर ने पूछा। बीरबल मुस्कुराए और कहा कि किसी वृत्त का केंद्र वृत्त के अंदर का बिंदु होता है, जो वृत्त के प्रत्येक बिंदुओं से समान दूरी पर स्थित होता है। यदि मैं दो परस्पर लंबवत व्यास ए बी और सी डी को इस प्रकार मोड़ता हूँ तो बिंदु Q वृत्त का केंद्र होगा। लेकिन इस केंद्र और वृत्त के किसी एक बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? अकबर ने पूछा। इस पर बीरबल ने कहा, इस दूरी को त्रिज्या कहते हैं। अकबर ने इस बार एक कठिन प्रश्न पूछने का निश्चय किया। उन्होंने बीरबल से कहा, अगर मैं आपसे एक ही वृत्त में समरूप जीवा और समरूप वृत्त चाप बनाने के लिए कहूँ तो क्या होगा? दो व्यासों को मोड़कर बीरबल ने वृत्त के केंद्र ओ का पता लगाना शुरू किया। फिर उन्होंने व्यास AD के साथ वृत्त को मोड़ा। किसी बिंदु C से अर्धवृत्त को CO के साथ मोड़ा।
इससे दो त्रिज्याएँ बनी CO और BO। फिर अकबर ने पूछा, जीवा AC की जीवा AB से तुलना कैसे की जाती है? बीरबल ने O से होकर गुजरते हुए रेखाओं को मोड़ना शुरू किया, जो कि AC और AB पर लंबवत हैं। फिर AE की तुलना EC से और AF की तुलना FB से की। अकबर ने पूछा, और किसी जीवा के लंबवत व्यास के बारे में क्या कहेंगे आप? मैं आपको दिखाता हूँ, बीरबल ने कहा। वह एक जीवा AB को मोड़ते हैं और फिर एक व्यास CD को इस प्रकार मोड़ते हैं कि वह जीवा के लंबवत हो। यदि मैं दी गई जीवा के खंडों AE और EB की तुलना करूँ तो आप कैसे सिद्ध करेंगे कि वे सर्वांगसम हैं? अकबर ने पूछा। बीरबल ने समझाना शुरू किया। इस वृत्त में यदि मैं बिंदु E के माध्यम से कागज़ को मोड़ता हूँ तो हम पाएँगे कि खंड AE और EB केंद्र से समान दूरी पर स्थित हैं। एक ही वृत्त में या सर्वांगसम वृत्त में दो जीवाएँ सर्वांगसम तभी होती हैं यदि वे सिर्फ़ और सिर्फ़ केवल केंद्र से समान दूरी पर हों। अकबर ने पूछा, एक जीवा पर लंबवत व्यास सरल लगता है। आप उस त्रिज्या को कैसे दिखाएँगे जो दो त्रिज्याओं के बीच के कोण को समद्विभाजित करती है? बीरबल ने इसे कागज़ के माध्यम से त्रिज्याओं AO और BO को मोड़कर समझाया। फिर उन्होंने जीवा AB को मोड़ा। फिर उन्होंने त्रिज्या AO और BO के बीच के कोण के समद्विभाजक OC को मोड़ा। यह सिद्ध करते हुए कि कोण AOC कोण BOC के बराबर है। अकबर ने फिर से बीरबल से पूछा, आप इस कागज़ के माध्यम से समांतर रेखाओं द्वारा प्रतिच्छेदित वृत्त के चापों को कैसे दिखाएँगे? बीरबल ने यहाँ थोड़ा सोचा और वृत्त ओ के व्यास AB को मोड़ना शुरू कर दिया। दो जीवाओं को मोड़ दिया, जिनमें से प्रत्येक इस तरह AB के लंबवत थी।
और अर्धवृत्त के केंद्र कौन सा कोण बनाता है? अकबर ने पूछा। अर्धवृत्त में अंकित कोण हमेशा समकोण यानी कि 90 डिग्री होता है। यदि मैं व्यास AB को मोड़ता हूँ और फिर जीवा AC को मोड़कर इस तरह आगे बढ़ाता हूँ और इसी तरह CB को मोड़कर आगे बढ़ाता हूँ तो अंकित हुआ कोण ABC हमेशा 90 डिग्री ही रहेगा, ऐसा बीरबल ने समझाया। अकबर बीरबल से प्रभावित हुए, लेकिन एक आखिरी बार और बीरबल की बुद्धिमत्ता का परीक्षण करना चाहते थे। उन्होंने बीरबल से पूछा, यदि मैं वृत्त पर एक बिंदु अंकित कर देता हूँ तो आप वृत्त पर दिए गए बिंदु से होकर वृत्त पर स्पर्श रेखा कैसे दिखाएँगे? बीरबल ने वृत्त पर दिए गए बिंदु P से होकर जाने वाले वृत्त के व्यास को मोड़ना शुरू किया। बिंदु P पर उन्होंने व्यास पर लंबवत रेखा को मोड़ा। क्या स्पर्श रेखा हमेशा व्यास के लंबवत होती है? अकबर ने पूछा। बीरबल ने कहा कि स्पर्श रेखा हमेशा प्रतिच्छेदन बिंदु के वृत्त की त्रिज्या के लंबवत होती है। तो इस तरह बीरबल ने सभी सवालों का सही जवाब दिया और अकबर ने उन्हें अपने राज्य में खुशी-खुशी समस्या समाधान मंत्री नियुक्त कर लिया। उन्होंने न केवल उन्हें मंत्री नियुक्त किया, बल्कि उन्हें पुरस्कार के रूप में बहुमूल्य रत्न भी दिए।